हेलो फ्रेंड्स, अगर हमें पैसे की ज़रूरत है तो हम क्या करते हैं? हम बैंक्स के पास जाते हैं और बैंक से लोन ले लेते हैं, राइट? इसी तरह अगर बैंक्स को पैसों की ज़रूरत है तो वो भी RBI से लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के लिए लोन ले सकते हैं। यही रीज़न है कि RBI को बैंकर ऑफ बैंक्स भी कहा जाता है। Depending on the type of loan, RBI in banks को अलग अलग तरह के इंटरेस्ट रेट्स पर लोन ऑफर करते हैं। ऐसा ही एक लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट है बैंक रेट और इसी तरह एक शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट है Repo Rate. अब ऑब्वियस सी बात है कि बैंक्स को जिस इंटरेस्ट पर लोन मिलता है वो अपने कस्टमर्स को उससे ज़्यादा ही इंटरेस्ट रेट पर चार्ज करेंगे और ज़्यादा कस्टमर्स लोन लेने आएंगे या कम, ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि बैंक उनसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज कर रहा है या फिर कम। क्योंकि अगर बैंक ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगा तो कम कस्टमर्स लोन में इंटरेस्टेड होंगे और अगर ये लोन कम इंटरेस्ट पर मिलेगा तो ज़्यादा लोग लोन लेने में इंटरेस्टेड होंगे। तो यहाँ से जो बात निकल के आ रही है वो ये है कि हमारी इकोनॉमी में ज़्यादा लोग लोन लेंगे या नहीं, वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि RBI बैंक्स को कितने परसेंट पर लोन देता है। चलिए अभी सिर्फ शॉर्ट टर्म लोन पर ही कॉन्सेंट्रेट करते हैं। हमने देखा कि जब बैंक्स RBI से शॉर्ट टर्म लोन लेते हैं तो उसके लिए RBI जिस इंटरेस्ट रेट को चार्ज करती है वो है Repo Rate. बट इसका अपोजिट केस जहां पर बैंक्स RBI को शॉर्ट टर्म लोन देते हैं या कहें कि अपना सरप्लस अमाउंट RBI के पास पार्क कर देते हैं, इस केस में RBI बैंक्स को एक इंटरेस्ट देता है और इस इंटरेस्ट को कहा जाता है Reverse Repo Rate. और कमाल की बात यह है कि Reverse Repo Rate हो या फिर Repo Rate, इन दोनों ही इंटरेस्ट रेट्स को खुद RBI डिटरमिन करती है और इन दोनों इंटरेस्ट रेट्स के थ्रू RBI बैंक्स की लिक्विडिटी को कंट्रोल करती है। अब यहाँ पर दो क्वेश्चंस बनते हैं। पहला क्वेश्चन ये कि ये लिक्विडिटी क्या होती है और दूसरा क्वेश्चन ये कि Reverse Repo Rate और Repo Rate के थ्रू RBI इस लिक्विडिटी को कैसे कंट्रोल करती है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि लिक्विडिटी क्या होती है। एक्चुअली बैंक की लिक्विडिटी इस बात पर डिपेंड करती है कि बैंक के पास कितना कैश है या फिर ऐसे लिक्विड एसेट्स कितने हैं जिन्हें आसानी से कैश में कन्वर्ट किया जा सकता है। ये बेसिकली वही लिक्विड मनी और ब्लॉक्ड मनी का कंसेप्ट है जिसे हमने Monetary Policy की इंट्रोडक्टरी वीडियो में कवर किया था। आप इकोनॉमी प्लेलिस्ट में इस वीडियो को देख सकते हैं। तो ये तो बात हुई लिक्विडिटी की। चलिए अब देखते हैं कि RBI किस तरह Repo Rate और Reverse Repo Rate के थ्रू बैंक्स की लिक्विडिटी को कंट्रोल करता है। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। सोच के देखिए कि अगर RBI Repo Rate और Reverse Repo Rate को डिक्रीज कर दे तो क्या होगा। Repo Rate कम होने का मतलब ये है कि बैंक्स को कम इंटरेस्ट रेट पर लोन मिलेगा। ऐसे में सभी बैंक्स RBI से ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेना पसंद करेंगे। और Reverse Repo Rate कम होने का मतलब ये है कि बैंक्स को अपना सरप्लस पैसा RBI के पास पार्क करने के लिए कम इंटरेस्ट मिलेगा और ऐसे में कोई भी बैंक RBI के पास अपना पैसा पार्क नहीं करना चाहेगा।
तो हम ये कह सकते हैं कि Reverse Repo और Repo Rate कम हो जाने की वजह से बैंक्स की लिक्विडिटी बढ़ जाएगी, यानी बैंक्स के पास ज़्यादा पैसा होगा अपने कस्टमर्स को लोन देने के लिए। और इसका ठीक उल्टा होगा जब RBI reverse repo rate और Repo Rate को इंक्रीज़ कर देती है, क्योंकि अगर Reverse Repo Rate और Repo Rate को इंक्रीज़ कर दिया गया तो बैंक्स RBI से लोन लेने की बजाय कोशिश करेंगे कि वो अपना सरप्लस अमाउंट RBI के पास ही पार्क कर दें। ऐसे में उनकी लिक्विडिटी कम हो जाएगी और साथ ही साथ उनकी लेंडिंग एक्टिविटीज़ भी कम हो जाएगी। तो हमने इस बात को समझा कि किस तरह Repo Rate और Reverse Repo Rate को चेंज करके RBI बैंक्स की लिक्विडिटी को कम या ज़्यादा कर सकती है, यानी लिक्विडिटी को एडजस्ट कर सकती है। और इसीलिए Reverse Repo Rate और Repo Rate को Liquidity Adjustment Facility यानी LAF कहा जाता है। और इस कंसेप्ट को RBI ने ईयर 2000 में इंट्रोड्यूस किया था और तब से लेकर आज तक ये RBI की Monetary Policy फ्रेमवर्क का एक की एलिमेंट है। तो अब मैं ये कह सकता हूँ कि एज अ लेमन आपको Reverse Repo Rate, repo rate और Liquidity Adjustment Facility के बारे में जितना पता होना चाहिए वो सब आप समझ चुके हो। बट अगर आप UPSC के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी नहीं है, इसीलिए हमें इस कंसेप्ट की और डेप्थ में जाना होगा। सबसे पहले बात करते हैं Repo Rate की। देखिए, जब भी कोई बैंक RBI से शॉर्ट टर्म के लिए लोन लेता है तो जितनी भी अमाउंट का लोन बैंक को चाहिए उतनी ही अमाउंट की बैंक सिक्योरिटीज़ बैंक को RBI के पास रखनी होती है एज कोलेट्रल, और इसके लिए बाकायदा एक एग्रीमेंट बनाया जाता है। इस एग्रीमेंट में ये साफ तौर पर लिखा होता है कि RBI बैंक से प्रॉमिस कर रहा है कि वो इन सिक्योरिटीज़ को एक प्री डिटरमिन्ड डेट और प्री डिटरमिन्ड प्राइस पर वापस से खरीद लेगा, यानी रीपर्चेज कर लेगा। तो एक्चुअली में हम इसको कह रहे हैं लोन, लेकिन यहाँ पर सेल और परचेज की बात हो रही है और इसीलिए इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट को कहा जाता है रीपर्चेज एग्रीमेंट। इसी की शॉर्ट फॉर्म है रेपो, और इसीलिए इस ट्रांजैक्शन में जो इंटरेस्ट रेट है उसे Repo Rate कहा जाता है। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो इस ट्रांजैक्शन में ये हो रहा है कि RBI इस बैंक से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ खरीद रही है एट अ डिस्काउंटेड प्राइस, और ये डिस्काउंटेड प्राइस कैलकुलेट होता है बेस्ड ऑन Repo Rate. चलिए इस बात को एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। मान लीजिए कि ये बैंक RBI को 100 रुपये की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ बेच रहा है, तो क्या बैंक को लोन के रूप में 100 रुपये मिलेंगे? नहीं, यहाँ पर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में एक डिस्काउंट माइनस करने के बाद जो अमाउंट बचेगी सिर्फ वही अमाउंट RBI इस बैंक को देगा। और ये डिस्काउंट अमाउंट क्या होगी ये डिपेंड करता है Repo Rate पर। फॉर एग्जांपल, अगर हम लोग 4% का Repo Rate मान के चलते हैं और ये पैसा एक दिन के लिए दिया जा रहा है, तो आपको ये कैलकुलेट करना होगा कि 4% के हिसाब से एक दिन का कितना इंटरेस्ट होगा। उसी वैल्यू को आप डिस्काउंट कंसीडर करते हुए 100 में से माइनस कर देंगे।
और क्योंकि ये एक रीपर्चेज एग्रीमेंट है तो ऑब्वियस सी बात है कि बैंक को ये अमाउंट वापस लौटानी होगी, लेकिन लौटाते समय बैंक पूरी की पूरी हंड्रेड रुपीज़ की अमाउंट वापस लौटाएगा। ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि इस ट्रांजैक्शन में जो भी डिस्काउंट है वो बेसिकली गवर्नमेंट का प्रॉफिट है, यानी RBI का प्रॉफिट है। तो हम देख पा रहे हैं कि इन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को परचेज करने के लिए बैंक को जो रेट ऑफ इंटरेस्ट देना पड़ रहा है वो ये Repo Rate ही है। इसीलिए कई बार Repo Rate को रेट ऑफ रीपर्चेज भी कहा जाता है। तो अब आप समझ पाए होंगे कि Repo Rate को रेट ऑफ डिस्काउंट या फिर रेट ऑफ रीपर्चेज क्यों कहा जाता है। तो जैसा कि हमने कहा, रीपर्चेज एग्रीमेंट को शॉर्ट में रेपो कहा जाता है और ये एग्रीमेंट जनरली ओवरनाइट बोरोइंग के लिए किए जाते हैं। कहने का मतलब ये कि इन एग्रीमेंट्स में पैसा लिया जाता है और वेरी नेक्स्ट डे पैसा रिटर्न कर दिया जाता है। यानी जब 24 आवर्स के लिए बैंक्स RBI से पैसा बोरो करते हैं तो ये पैसा रीपर्चेज एग्रीमेंट के थ्रू बोरो किया जाता है। अब आपका क्वेश्चन हो सकता है कि सिर्फ 24 आवर्स के लिए बैंक्स को इन पैसों की क्या ज़रूरत होगी। तो यहाँ पर आपको सीआरआर और एसएलआर का कंसेप्ट याद आना चाहिए। देखिए, हर 15 डेज़ में बैंक्स को अपने सीआरआर और एसएलआर की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करके उससे रिलेटेड रिपोर्ट RBI के पास भेजनी होती है और बताना होता है कि सीआरआर और एसएलआर रिक्वायरमेंट्स वो पूरी कर रहे हैं। इसीलिए एवरी 15 डे अगर कुछ भी पैसों की कमी है तो बैंक्स RBI से Repo Rate पर उस पैसे को ले लेते हैं और अपनी रिपोर्ट्स में सब कुछ सही दिखाते हुए इस रिपोर्ट को RBI के पास भेज देते हैं। उस रिपोर्ट को भेजने के 24 घंटे के बाद वापस से RBI का पैसा वापस कर देते हैं और इस तरह एसएलआर और सीआरआर की रिक्वायरमेंट्स पूरी तरह से फुलफिल हो जाती हैं। अगर बैंक्स ऐसा नहीं करेंगे और एसएलआर और सीआरआर की रिक्वायरमेंट्स में कोई भी गड़बड़ी है तो उसके लिए उनको बहुत बड़ा फ़ाइन देना होता है। तो इसीलिए उस फ़ाइन से बचने के लिए Repo Rate पर पैसा बोरो किया जाता है। चलिए अब बात कर लेते हैं रीपर्चेज एग्रीमेंट के कुछ वेरिएशंस की। रीपर्चेज एग्रीमेंट के कुछ वेरिएशंस भी अवेलेबल हैं, जैसे कि टर्म रेपो और लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस। जब बैंक्स को शॉर्ट टर्म लोन चाहिए लेकिन एक दिन से ज़्यादा समय के लिए, ऐसे में बैंक्स RBI से टर्म रेपो पर लोन ले सकते हैं। ये लोन्स सेवन डेज, फोर्टीन डेज और ट्वेंटी एट डेज के लिए लिए जाते हैं और इस फीचर को RBI ने ईयर 2013 में ही इंट्रोड्यूस किया था। इसके बाद अगर बात की जाए लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस की, तो ये वो रीपर्चेज एग्रीमेंट है जिन्हें RBI ने ईयर 2000 में लॉन्च किया था और इन्हें एलटीआरओ यानी लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन भी कहा जाता है। इस केस में रीपर्चेज एग्रीमेंट एक साल से लेकर तीन साल तक के पीरियड के लिए बनाए जाते हैं। यानी ये वो ऑप्शन है जिसके थ्रू बैंक्स अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ RBI के पास रखवाकर RBI से एक से लेकर तीन साल तक के पीरियड के लिए लोन ले सकते हैं। But repo rate, term repos और एलटीआरओज रिलेटेड बोरोइंग्स पर RBI ने कुछ लिमिट्स लगा के रखी हुई हैं। RBI ने 2016 में ये गाइडलाइन जारी की थी कि कोई भी बैंक अपने एनडीटीएल का 0.25% ही RBI से बोरो कर सकता है Repo Rate पर। उसके ऊपर अगर बैंक चाहे तो अपने एनडीटीएल की 0.75% तक की अमाउंट टर्म रेपो पर बोरो कर सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी बैंक की एनडीटीएल 2000 करोड़ की है तो ये बैंक पाँच करोड़ रुपए Repo Rate पर उठा सकता है और उसके ऊपर अनदर फिफ्टीन करोड़ टर्म रेपो पर ले सकता है। अब बात आती है लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस यानी एल टी आर ओ की। इसके लिए RBI ने स्पेसिफिकली 1.5 लाख करोड़ का एक पूल बनाया हुआ है सभी बैंक्स के लिए। तो अगर बैंक्स को ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है और लॉन्गर पीरियड के लिए बोरोइंग करनी है तो वो एल टी आर ओ यानी लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशंस के अंतर्गत ये बोरोइंग कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई उन केसेस की जब बैंक्स को ज़रूरत होती है शॉर्ट टर्म के लिए और वो RBI से लोन लेते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके रिवर्स केस की, जहां पर बैंक्स RBI को शॉर्ट टर्म लोन्स देते हैं और इसके लिए वो RBI से Reverse Repo Rate चार्ज करते हैं। एक्चुअली इस ऑप्शन का इस्तेमाल बैंक्स तब करते हैं जब उनके पास सरप्लस फंड्स होते हैं। मान लीजिए कि बैंक्स के पास बहुत सारे पैसे पड़े हुए हैं और कस्टमर्स लोन लेने के लिए आ ही नहीं रहे हैं। ऐसे में ज़रूरी है कि बैंक्स इस सरप्लस फंड को किसी ऐसी जगह पर इन्वेस्ट करें जहां से इसे तुरंत वापस लिया जा सके, क्योंकि अगर कोई कस्टमर बैंक में लोन लेने आता है तो बैंक्स को इन पैसों की तब ज़रूरत होगी। बट ध्यान रहे, जब भी बैंक्स अपने फंड्स RBI के पास पार्क करते हैं तो RBI उन्हें उतने अमाउंट की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ दे देती है। यहाँ पर RBI और बैंक के बीच में एक एग्रीमेंट हो जाता है जहाँ पर बैंक प्रॉमिस करता है कि वो एक प्री डिटरमिन्ड डेट और प्री डिटरमिन्ड प्राइस पर ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ RBI को रीसेल कर देगा। तो आप देख सकते हैं कि ये बेसिकली एक रीसेल एग्रीमेंट है और इसीलिए इस एग्रीमेंट को रिवर्स रीपर्चेज एग्रीमेंट भी कहा जाता है। इस एग्रीमेंट के हिसाब से RBI इन सिक्योरिटीज़ को डिस्काउंटेड प्राइस पर सेल करती है और ये डिस्काउंटेड प्राइस डिटरमिन होता है Reverse Repo Rate के हिसाब से। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने repo rate, term repo, long term repo operations, reverse repo rate और Liquidity Adjustment Facility को कवर कर लिया है। Modern history, ancient history, Indian economy और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट से अच्छा ऑप्शन कुछ भी नहीं है। Thank you so much for watching Bookstawa.